हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, welcome on my channel 222 Tarot Readings। और आज हम रीडिंग करेंगे pick a card yes और नो। आप लोगों की रिक्वेस्ट पे आ, ये रीडिंग हो रही है कि आप जानना चाहते थे कि कोई भी क्वेश्चन आपके इस वक्त दिल या दिमाग में है और आप जानना चाहते हैं कि वो चीज़ आपके लिए ठीक है, नहीं है, आप किसी चीज़ में कामयाब होंगे, सक्सेसफुल होंगे, आपकी विश पूरी होगी या नहीं होगी। जो भी आपके माइंड में इस वक्त आप जिस क्वेश्चन को लेकर परेशान हैं, टेंशन में हैं, स्ट्रेस हैं, जो चीज़ का, जिस जिस चीज़ का आपको आंसर चाहिए, आपको उस अभी गाइडेंस मिलेगी एंजल्स की तरफ से, स्पिरिट गाइड की तरफ से और टैरो गाइडेंस मिलेगी कि आपके लिए बेस्ट क्या है, आपको क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में, क्या ये चीज़ आपके लिए ठीक है, नहीं है, इसमें आपको सक्सेस मिलेगी, आपकी विश पूरी होगी या नहीं होगी, और नहीं होगी तो क्यों नहीं होगी, और होगी तो कैसे और कब। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आपके सामने थ्री पाइल्स हैं, आप इंट्यूटिवली अगर पिक करना चाहेंगे तो आपके सामने थ्री क्रिस्टल हैं, आप उनको चूज़ करेंगे। ये है tiger's eye, rose quartz and green aventurine. लेकिन अगर आप इस तरह क्रिस्टल वाइज पिक नहीं कर सकते तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ, जो आपकी अपनी डेट ऑफ बर्थ है, उसके लिहाज से आप पाइल को सिलेक्ट करेंगे। और मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे। ये जनरल रीडिंग है, जनरल क्वेश्चंस हैं, जनरल मैसेजेस होंगे। इसमें आपने क्वेश्चन खुद सोचना है, अपने माइंड में जिस भी चीज़ को लेके आप मेडिटेट करेंगे, परेशान हैं, उस उसका आंसर आपको मिलेगा और गाइडेंस मिलेगी कि आपके लिए बेस्ट क्या है। और मैं यहाँ पे बुक ऑफ द आंसर से भी आपके लिए क्वेश्चन पूछूंगी, जो उनके इधर से आंसर आपके लिए क्या निकलता है। ठीक है, वो भी आपने क्वेश्चन फिर यही सोचना है और उसका आंसर आपको मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की reading. Like, share and subscribe. Video को आपने ज़रूर लाइक और शेयर करना है और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है चैनल को। कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर देंगे कि आपने क्या सोचा और उसकी गाइडेंस कैसे थी, क्या आपके लिए ठीक है, क्या आपकी इंट्यूशन आपको ऑलरेडी ये चीज़ बता रहे थे, गाइड कर रहे थे। सो लेट्स स्टार्ट इट। मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे। Let's go. Hello group number one, जिन्होंने ये टाइगर आई चूज़ किया है और जिनकी डेट ऑफ बर्थ है ये, वेलकम ऑन योर रीडिंग। आप लोगों के लिए देख लेते हैं कि क्या आंसर है, जो आपने क्वेश्चन सोचा है उसका आंसर क्या है। ओवरऑल देख लेते हैं आपके जो क्वेश्चन है उसकी आंसर, उसके बाद हम मजीद यहाँ पे देखेंगे। वी हैव अ येस, यहाँ पे दो चीज़ें, नो भी है और येस भी है। आपके लिए येस निकला है। Resurrect old ideas, breathe new life into it. अच्छा, कोई चीज़ ऐसे है कि आप शायद न्यू बिगनिंग के लिए कुछ सोच रहे हैं, कुछ नया आपकी लाइफ में आने के लिए आप सोच रहे हैं, ठीक है, और आंसर इज़ येस। लेकिन उससे पहले, इस चीज़ को पाने से पहले आपको पहले ओल्ड चीज़ों को रिलीज़ करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा। और अब ये ओल्ड चीज़ें आपकी कुछ भी अगर रिलेशनशिप वाइज है तो पास्ट को आपको रिलीज़ करना पड़ेगा, फॉरगिव करना पड़ेगा, हील करना पड़ेगा। और अगर कैरियर वाइज है तो भी ये हो सकता है कि अपना माइंड चेंज करना पड़ेगा, कोई चीज़ अपने अपने अंदर, अपनी आम, सोच के अंदर आपको थोड़ा सा चेंज लाना पड़ेगा, पर्सपेक्टिव को चेंज करना पड़ेगा, आइडिया शायद आपको न्यू करना पड़े, कुछ नया ट्राई करना पड़े। So it's a yes, it's a yes for new beginning. New beginning के लिए इट्स अ येस। और अगर कोई पास्ट के बारे में कोई चीज़ आप सोच रहे हैं कि वो चीज़ आपको मिलेगी नहीं मिलेगी, कोई आएगा नहीं आएगा, तो पहले पास्ट को भूलना होगा, वो चीज़ें पहले बिल्कुल क्लीन स्लेट से आपको चीज़ें स्टार्ट करनी पड़ेंगी।
But let's see answer आपके क्वेश्चन का। Yes, trust your feelings, fulfil your heart desire. Yes, इसमें आपके लिए डबल येस आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वो चीज़ करें जिसका, जिसमें आपका हार्ट इन्वॉल्व है, जिसमें आप काफ़ी चीज़ को लेके पैशनेट हैं, एक्साइटेड हैं, जो चीज़ आपको खुश कर रही है, जो चीज़ आप करना चाह रहे हैं। Another yes, beauty and growth surrounds you, cherish it. या तो कुछ लोगों के लिए बेबी के लिए आपने देखा है या अपने बच्चों से रिलेटेड आपने कोई न्यूज़ देखी है, उनके लिए येस है, न्यू बिगनिंग है, रिलेशनशिप वाइज भी it's a yes, new beginning के लिए, ठीक है। अब देख लेते हैं ओवरऑल, मैं टैरो से यहाँ देखूँगी कि आपके लिए क्या आंसर है आपके क्वेश्चन का। तो ओवरऑल तो यहाँ पे येस नज़र आ रहा है आपके लिए, टू ऑफ पेंटिकल्स, या कोई डिसीजन हो सकता है जिसको आपको लेना पड़े और आप नहीं सोच रहे कि क्या होगा। यस, मुझे लगता है कि कोई इमोशनल बर्डन है जिसको आपको रिलीज़ करना पड़ेगा पहले, या आपका कोई क्रिएटिव वर्क भी हो सकता है जिसको लेके आप सोच रहे हैं कि ये चीज़ मैं करूँ या ना करूँ। इस, इस काम को आप जब करेंगे तो आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर पड़ेगी डेफिनेटली, और आप उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के लिए आपको रेडी होना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत का फल आपको फिर मिलेगा। और कोई चीज़ ऐसी है जो आपके लिए बर्डन बनी हुई है, उसके लिए अगर आप सोच रहे हैं कि मैं रिलीज़ कर दूँ क्या वो मेरे लिए ठीक है, आप वो चीज़ करें जिसमें आपके इमोशनल चीज़ जो जिसमें आपको खुशी मिल रही है, उस चीज़ को देखें। ये ना देखें कि रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, ये ना देखें कि उसमें आप पे प्रेशर क्या है, बर्डन क्या है, एक्सपेक्टेशंस क्या है लोगों की, या लोग आपसे क्या करवाना चाह रहे हैं, ठीक है, जो, जो क्या आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। नहीं, ये देखें जिसमें आपको खुशी हो रही है, जिसमें आपको आ, जो है आप टेंशन फ्री हैं, आपको ये चीज़ फोर्स नहीं की जा रही, आप खुद करना चाह रहे हैं। और अगर कोई रिलेशनशिप वाइज कोई बात अगर आप सोच रहे हैं तो उसमें आप ये देखें कि ये बर्डन, ये रिलेशनशिप आपके लिए बर्डन या प्रेशर नहीं होना चाहिए, <clears throat> ठीक है, ये प्रेशर नहीं होना चाहिए, ये आपके लिए फ्रीडम होना चाहिए, इसमें चॉइस है आपकी कि आप इस चीज़ को अलाउ करते हैं या नहीं करते। अच्छा, कुछ लोगों के लिए एक्स वाली एनर्जी हो सकती है, आप सोच रहे हैं कि क्या आप, अगर आपका एक्स आ गया है या अगर आ जाएगा, या आपको अपने एक्स को छोड़ देना चाहिए, कोई ऐसा इंसान है जिसके बारे में आप सोच रहे हैं कि क्या मैं इसको रिलीज़ कर दूं, आपको इस इंसान को रिलीज़ करना पड़ेगा, येस, स्पेशली अगर यहाँ पे बर्डन और प्रेशर है और अगर वन साइडेड एनर्जी है और अगला इंसान आपको ना टाइम दे रहा है, ना एनर्जी, एनर्जी दे रहा है, ना चीज़ें चेंज हो रही हैं, बिल्कुल वहाँ पर सिचुएशन खड़ी हुई है और आगे नहीं मूव हो रही, तो इट्स अ येस, आपके लिए एक बहुत ही क्लियर साइन है कि आपको ये चीज़ अपना बर्डन, ये जो भी चीज़ है इसमें बर्डन और प्रेशर को आपको रिलीज़ करना पड़ेगा। और यहाँ पे हार्ट का मैटर भी हो सकता है और कोई चीज़ें ये आपके अपने क्रिएटिव वर्क को लेके भी हो सकती हैं जिसमें आपको अपनी मेहनत करनी पड़ेगी। और आप एक तरफ आप हैं, एक तरफ यू नो एक तरफ आपके ड्रीम्स हैं, सेवन ऑफ कप्स, एक तरफ आपके ड्रीम्स हैं, एक तरफ लोगों की एक्सपेक्टेशंस हो सकती हैं। तो आप देखेंगे कि आपके लिए क्या बेस्ट है। तो आंसर इज़ येस, आपका ड्रीम पूरा हो सकता है, आपकी विश पूरी हो सकती है और जो चीज़ आप क्रिएट करना चाह रहे हैं, yes it will come true. कुछ लोगों के लिए शायद आप बाहर जाना चाह रहे हैं, ये सोच रहे हैं, येस आप अगर आप बाहर जाना चाह रहे हैं या out of city, out of town, out of country भी इवन जाना चाह रहे हैं, उन लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन है। तो उसके लिए प्रेशर तो आप पे है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आप पे ज़्यादा बढ़ेंगी, बट आपका ड्रीम पूरा हो सकता है अगर आप सोच रहे हैं।
ओवरऑल मैं यहाँ पे देख रही हूँ आपके लिए, आपको, आपके पास चॉइसेस हो सकते हैं, चीज़ें हो सकती हैं, आप जिनको लेके काफ़ी कंफ्यूज हो सकते हैं, या किसी स्पेसिफिक पर्सन या सिचुएशन को लेके जो आप कंफ्यूज हैं, वो कंफ्यूजन आपके लिए क्लैरिटी लेके आएगा। आपको मेंटल पीस इस सिचुएशन में चाहिए, ठीक है। ये भी हो सकता है अगर आपका एक्स वापस आता है या कोई ऐसा इंसान जिसके साथ आप सोच रहे हैं कि मैं उस इंसान को अलाउ करूँ, वेट करूँ, उस इंसान का ना करूँ, मूव ऑन करूँ या ना करूँ, इस वक्त आपके लिए बेटर यही है कि आप मेंटली इस सिचुएशन से मूव ऑन करें, पीस क्रिएट करें और अपने माइंड को थोड़ा सा ओपन करें न्यू अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, न्यू लोगों के लिए, न्यू रिलेशनशिप्स के लिए, न्यू फ्रेंडशिप और न्यू एनवायरनमेंट के लिए, क्योंकि आपको पास्ट को मैंने आपसे पहले कहा रिलीज़ करना पड़ेगा। शायद अब आपका माइंड चेंज हो सकता है या आप जिस सिचुएशन में आप अटके हुए हैं वो वन साइडेड है, और अगर आपके पास कोई आ रहा है तो आप सोच रहे हैं कि क्या मैं इस इंसान को एक्सेप्ट करूं। अगर आप ऑलरेडी इस सिचुएशन से मूव ऑन हो चुके हैं, ठीक है, लेकिन वो इंसान आप पे स्टक है, तो आप वही चीज़ करें जिसमें आपको खुशी हो रही है, जिसमें आपको फ्रीडम फील हो रहा है, जिसमें आपको मेंटल पीस मिल रहा है, जो आपके लिए ठीक है, आपकी मेंटल और आपकी इमोशनल हेल्थ के लिए ठीक है, ना कि आपके लिए एक बर्डन हो, एक प्रेशर हो, एक बोझ बन के रह जाए चीज़ और आपको समझ भी ना आए कि आप क्या करना चाह रहे हो। सो, यहाँ पे एक चीज़ और नज़र आ रही है मुझे आ, कि आप में से कुछ लोगों के लिए आप काफ़ी कंफ्यूज हैं, आम, और कंफ्यूजन सिर्फ इस वजह से है कि या तो आपका माइंड जो है वो आ, अभी भी सोच रहा है इस चीज़ों को, ये चीज़ पॉसिबल हो सकती है, लेट से अगर ये सिचुएशनशिप है इसमें आप अटके हुए हैं किसी चीज़ में, तो इट्स टाइम टू ड्रॉप, ठीक है। इट्स अब टाइम आ गया कि आप रियलिटी को फेस करें, एक्सेप्ट करें, जो चीज़ आपके लिए बर्डन एक प्रेशर बन चुका है वो चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है। और अगर किसी चीज़ को चूज़ करना है तो वो भी आप उसमें मैंने आपको बता दिया कि आप ये चीज़ देखेंगे जहाँ पे ग्रोथ है, जहाँ पे ब्यूटी है, जहाँ पे फ्रीडम है, जहाँ पे आपकी हार्ट की डिज़ायर है, जहाँ पे आपका न्यू आइडियाज़, न्यू बिगिनिंग्स आपके लिए एक न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है। लेकिन उससे पहले पास्ट को रिलीज़ करना पड़ेगा। अब मुझे नहीं पता आपका पास्ट क्या है, सिचुएशन क्या है, किस चीज़ से आप निकलेंगे, शायद नेगेटिविटी भी हो सकती है या अपने आप से जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं या लोगों की एक्सपेक्टेशंस हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप उन पर पूरा उतरें। हो सकता है आप कुछ चाहते हैं, कुछ और चीज़ें और आपके लिए हो रहा है, लेकिन कुछ ये भी चीज़ें भी हैं, आप में से कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि ये चीज़ पॉसिबल है या नहीं है। इट इज़ पॉसिबल अगर आप उसके लिए एफर्ट करेंगे, लेकिन उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप पे ज़्यादा आएंगी। सो आंसर इज़ येस, जो चीज़ भी आप सोच रहे हैं, आ, या मुझे लगता है आपको कोई डिसीजन लेना पड़ेगा with two of wands and four of pentacles. या फाइनेंशियल इशू भी हो सकता है, फाइनेंशियल मैटर भी हो सकता है जिसके लिए आप सोच रहे हैं, या अगर आप कहीं इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं वहाँ पे भी आपने सोच समझ के इन्वेस्ट करना है, ठीक है। आ, मतलब ये कि जिसमें आपको कल को बेनिफिट हो सके, प्लानिंग हो सकती है उसकी, जिसमें आपको कल को बेनिफिट हो सकते हो सकता है। इन्वेस्ट उस जगह पे इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट करें जहाँ से कोई बेनिफिट भी हो, ना कि ये सिर्फ के आपके लिए फिर बर्डन और प्रेशर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके लिए बन जाए, या किसी और की प्रेशर में आपके आके आप कोई चीज़ करें। या कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है आप बाहर जाना चाह रहे हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पे डेफिनेटली चांसेस हैं नेक्स्ट फोर टू सिक्स मंथ्स के अंदर या वीक्स के अंदर आपका, आप अगर कोशिश करेंगे इट विल कम ट्रू।
यस, आपको कोशिश करनी पड़ेगी, एस ऑफ वॉन्ड्स, आपको यहाँ पे जो है वो एक्शन लेना पड़ेगा, एफर्ट करनी पड़ेगी, टेक एक्शन, do something. यहाँ पे न्यू बिगनिंग है, मैंने आपसे पहले कहा है, it's a new chapter, it's a new beginning. और अगर ये कोई पास से वापस आ रहा है इंसान तो उसके लिए भी आप सोचेंगे कि मैं इस इंसान के लिए, इस इंसान को चांस दूँ या नहीं दूँ। अगर आप देंगे तो पीछे वाले पास्ट वाली चीज़ों को भूलना पड़ेगा, माफ़ करना पड़ेगा, बहुत ही दिल पे पत्थर रखे इस इंसान की सारी चीज़ों को, गलतियों को माफ़ करना पड़ेगा, फिर न्यू चैप्टर स्टार्ट हो सकता है। लेकिन आप में से कुछ लोग ऑलरेडी मुझे लगता है आप सो ये सोच रहे हैं अगर ये वन साइडेड है तो मूव ऑन करें सिचुएशन से, अपने माइंड को ओपन करें, आपकी लाइफ में तब न्यू पर्सन आएगा, न्यू लाइफ आएगी, न्यू चैप्टर आएगा, ऐसा इंसान जो आपको अप्रिशिएट करेगा, वहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक होगा, ना कि ऐसा इंसान जो अपने बारे में सोच रहा है, सिर्फ अपने बारे में सोच रहा है, ऐसा नहीं। यहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक होना चाहिए, ठीक है। तो I think आपके लिए आंसर क्लियर है, जो चीज़ें भी आपको चाहिए इट विल कम ट्रू। और कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है वन वीक वन मंथ के अंदर या फोर टू सिक्स वीक्स के अंदर या मंथ्स के अंदर आपको इसका रिजल्ट नज़र आएगा। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके एक्शन पे डिपेंड करते हैं, आपके डिसीजन पे डिपेंड करता है, but something new is coming, new chapter is about to start, ठीक है। ये आपकी रीडिंग है, लाइक शेयर सब्सक्राइब, मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। ओ या ओ आई फॉरगेट, ओके, तो क्वेश्चन के बारे में सोचें और मैं यहाँ पे आपसे बुक से आंसर आपको दूंगी, मैं भूल गई थी, ठीक है। लेट्स सी, वन, क्वेश्चन के बारे में सोचें, two, three and answer, count to ten, ask again. हम्म, इसका मतलब ये है कि आप शायद मंथ ऑफ अक्टूबर में कोई चीज़ आपके लिए हो, और आस्क अगेन का मतलब ये है कि दोबारा सोचें, दोबारा पूछें, शायद इस सिचुएशन के बारे में इस इंसान से बार बार पूछें, बार बार देखें उस चीज़ को, और जो चीज़ आप विश कर रहे हैं वो भी बार बार करें, गिव अप मत करें उस चीज़ पे। आपका जो विश है, मैं आपके कैरियर वाइज बात कर रही हूँ, या जो चीज़ आप करना चाह रहे हैं, जो आपका ड्रीम है, जो एक सपना है, रिलेशनशिप वाइज में आपके लिए ये चीज़ है कि आस्क अगेन, दोबारा पूछें, कंफर्म करें चीज़ को, और थोड़ा सा टाइम को लेके डिसीजन लें, जल्दी नहीं करनी, जल्दबाजी नहीं करनी रिलेशनशिप वाइज, ठीक है। तो ये आपकी रीडिंग है, मैं मिलूंगी नेक्स्ट चैप्टर में। हेलो pile नंबर टू, जिन्होंने रोज़ क्वार्ट्ज चूज़ किया है और आपके birth of date of birth ये है, वेलकम ऑन योर रीडिंग। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन देखते हैं, आपने जो अपने माइंड में क्वेश्चन रखा है उसको सोचें, अगर आपने नहीं सोचा दोबारा सोचें उस क्वेश्चन के बारे में, और हम यहाँ पे देखेंगे आपके लिए उस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपके लिए, यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है। ओवरऑल ये थीम होगी, लेकिन उसके बावजूद हम और टैरो कार्ड और ऑरेकल भी देखेंगे। So we have a no, having blind spots, what you see is not real. Okay, कोई चीज़ ऐसी है जिस इसकी रियलिटी का आपको नहीं पता, इसके पीछे कोई चीज़ सीक्रेट हो सकती है, इसके पीछे कोई चीज़ और हो सकती है जो वजह है, इसलिए ये आंसर नो है, आपको नहीं पता, लेकिन कुछ आपको रिवील होगा इस चीज़ के बारे में, कोई किसी का सच सामने आएगा, आपको कोई चीज़ अवेयरनेस अभी शायद नहीं है इस चीज़ के बारे में, या आपको सही नहीं पता, ठीक है। कोई चीज़ें ऐसी हैं जिसके बारे में आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है, तो ये चीज़ ब्लाइंड स्पॉट हो सकती है आपकी, मतलब आपको क्लियरली नज़र नहीं आ रहा इसमें कुछ, अननाउन हो सकती है ये चीज़ आपके लिए।
या कुछ लोगों के लिए ये फैंटेसी आपकी हो सकती है। अगर हम रिलेशनशिप की बात करते हैं तो ये आपके लिए एक फैंटेसी, एक ड्रीम है जिसके बारे में एक इल्यूजन है, रियलिटी नहीं है। So we have a yes, sunny outlook, blossom open to divine inspiration. और नेक्स्ट कार्ड है yes, walk before you run, fresh outlook by baby steps. या इस सिचुएशन में आपको बेबी स्टेप लेने पड़ेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी। अगर ये कोई करियर वाइज चीज़ है या वैसे कोई चीज़ सोच रहे हैं आप, बेबी के बारे में भी सोच रहे हैं, तो it's, it's, it's gonna come true, ठीक है। अभी नहीं है लेकिन it is possible in the future. Baby के लिए अगर आप देख रहे हैं, प्रेगनेंसी के लिए देख रहे हैं, न्यू बिगनिंग अगर आप कोई चाहते हैं अपने करियर में, जॉब के लिए, तो शायद अभी वो चीज़ आपके लिए पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसके लिए अपॉर्चुनिटीज़ को देखते रहें। जब आपके लिए मौका मिलेगा उस वक्त आपके लिए, जो आपके लिए सही टाइम होगा उस पर वो चीज़ आपके लिए होगी। अगर हम रिलेशनशिप वाइज बात कर रहे हैं तो उसमें कोई चीज़ ऐसी है जिसमें आपको नहीं पता। हो सकता है कि इंसान आपसे एज में यंग है, प्लेफुल है, या इस इंसान की लाइफ में कुछ और है जो अभी आपको नहीं पता। कुछ चीज़ें ऐसी हैं छुपी हुई हैं आपसे, या कोई चीज़ें ऐसी हैं जिसके बारे में आप अवेयर नहीं, इस इंसान की पूरी पर्सनैलिटी आपको नहीं पता। या हो सकता है ये इसमें गाइडेंस आपके लिए ये है कि ये चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, क्योंकि आपकी डेस्टिनी में, आपकी किस्मत में कोई चीज़ और लिखी हो सकती है। सो, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके बारे में आपको चीज़ें रिवील होंगी या आपको बेबी स्टेप लेने पड़ेंगे, आहिस्ता आहिस्ता, स्टेप बाय स्टेप इस सिचुएशन में आगे बढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। लेकिन यहाँ पे sunny outlook, blossom open to divine inspiration, open to divine, अपने माइंड को ओपन रखें। कुछ चीज़ भी पॉसिबल हो सकती है इस कनेक्शन में, और न्यू चीज़ों के लिए भी अपने माइंड को ओपन रखें। कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, कुछ भी, anything is possible with divine. ऊपर वाले, you know, ऊपर पे जिस पे भी आपका जो भी रिलीजन है, बट ऊपर वाले पे आपको जो भी चीज़ आपके लिए ओपन कर रही है और आपको जिस, जो चीज़ आपके लिए नहीं है वो नहीं मिलेगी, जो चीज़ है वो आपके लिए मिलेगी, उस चीज़ के लिए आप ओपन रहें, माइंड को ओपन रखें। ये आपके लिए आंसर है इस वक्त, ठीक है। लेकिन अब देख लेते हैं मज़ीद टैरो से देख लेते हैं आप लोगों के लिए क्या आंसर है। या knight of pentacles again, it's a very slow चीज़। कोई चीज़ ऐसी है जिसके लिए आपको धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों के बारे में पता चलेगा। जिस इंसान के बारे में शायद आप सोच रहे हैं वो इंसान भी, मुझे नहीं लगता कि उस इंसान का फोकस अभी आप पे है या फ्यूचर पे है या प्लानिंग पे है, कैरियर, हो सकता है उनका फोकस कहीं और है, वो शादी नहीं करना चाहते, या इस इंसान के लिए ये हो सकता है कि ये इंसान, इस इंसान को लगता है कि मैं अभी बच्चा हूँ, मैं बच्ची हूँ, मैं तो अभी बस मेरे तो खेलने के कूदने के दिन है अभी, तो डेफिनेटली आप दोनों के माइंड नहीं मिलते। कुछ चीज़ आपको डेफिनेटली इस इंसान के बारे में रिवील होगी, ठीक है। या स्टेप बाय स्टेप आपको चीज़ें, या लुक एट दिस, आप बिल्कुल एक राइट डायरेक्शन में हैं जिसमें आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें पता चलती जाएंगी automatically. You are on the right path, keep moving, ठीक है। आपका आंसर ये है कि आप मूव करते रहें, आप वेट नहीं करें किसी की। अगर किसी इंसान का वेट कर रहे हैं आप वेट मत करें, कीप मूविंग, अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहें, अपने माइंड को ओपन रखते रहें, अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी। और फ्यूचर में नेक्स्ट, नेक्स्ट सेवन वीक्स या मंथ्स के अंदर आपको डेफिनेटली कोई ना कोई चीज़ इस रिलेशनशिप के बारे में, इस सिचुएशन के बारे में क्लैरिटी मिलेगी। जो लोग बाहर शिफ्ट होना चाह रहे हैं, कहीं आउट ऑफ सिटी जाना चाह रहे हैं, या आप जॉब की तलाश में हैं, उनमें भी आपको बेबी स्टेप लेने पड़ेंगे। अगर आप कोई करियर के बारे में सोच रहे हैं ना कि ये चीज़ मैं करूँ, इसमें मुझे फ़ायदा होगा, बेनिफिट होगा, सक्सेस मिलेगी, या कोई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, बच्चों की इन्वेस्टमेंट आप कहीं करना चाह रहे हैं, अपने लिए कोई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं या फ्यूचर के लिए करना चाह रहे हैं, आपको आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें नज़र आएंगी। सोच समझ के आपने डिसीजन लेना है। कोई चीज़ परचेज़ आप करना चाह रहे हैं तो वो भी आपके लिए आपको बेनिफिट होगा, लेकिन अभी थोड़ा सा वेट करें। जल्दी में आके चीज़ों को आप अचानक ही कोई you know कोई बच्चों वाली हरकत मत कीजिएगा। सोच समझ के अपना पैसा, अपना टाइम, अपनी एनर्जी इन्वेस्ट कीजिएगा, बेबी स्टेप, आहिस्ता आहिस्ता। अगर कि आप कोई वर्क के बारे में सोच रहे हैं तो वो भी आहिस्ता आहिस्ता उसमें आपको तरक्की मिलेगी, दिन रात आपको नहीं मिल सकती, अचानक नहीं मिल सकती। और अगर आप रिलेशनशिप के बारे में भी सोच रहे हैं तो ये इंसान के साथ आपको आहिस्ता आहिस्ता टाइम लगेगा। ये इंसान पहले हो सकता है ओपन अप होगा, उसके बाद ट्रस्ट करेगा, उसके बाद आगे बढ़ेगा, स्टेप बाय स्टेप। आते ही आपने बिल्कुल प्रपोजल और इस तरह की चीज़ बात नहीं करनी, टाइम लगेगा इस इंसान को। और अगर आप शादी का सोच रहे हैं, if you are single और आपको लग रहा है कि शादी कब होगी, तो आपकी शादी में थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है डिलेज हैं। Emperor, Aries, Seven of Cups, Wheel of Fortune. हम्म, तो कुछ लोगों के लिए जैसे मैंने आपसे कहा, आ, ये आपके पेरेंट्स, आप शायद एज अ फादर या एज अ मदर कोई चीज़ सोच रहे हैं अपने बच्चों के लिए, तो उसका उसमें डेफिनेटली आपको बेनिफिट होगा। बहुत सारी चीज़ें हैं, ऑब्वियसली पेरेंट्स होते हैं अपने बच्चों के बारे में, तो टाइम के साथ चीज़ें अच्छी लगती हैं, टाइम के साथ चीज़ें इंप्रूव होती हैं और आपके अंदर वो इंप्रूवमेंट आएगी। और जैसे मैंने आपसे कहा, अगर ये रिलेशनशिप की बात हो रही है, यहाँ पे किसी इंसान के बारे में आप जानना चाह रहे हैं, इस इंसान को बहुत टाइम लगेगा इंप्रूव होने में, to become a parent, husband, बहुत एक बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, इस इंसान को भी बहुत टाइम लगेगा मेच्योरिटी, मेच्योरिटी पे या लेवल पे। हो सकता है इस इंसान का फोकस अभी कुछ और चीज़ों पे, अपने कैरियर पे, अपने आपको पहले एक, एक पोजीशन पे लेके आना है, फिर उसके बाद चीज़ों के बारे में सोचना है। अगर आपके पास कोई ऑप्शंस हैं, आपके माइंड में कोई सारे, बहुत सारे आइडियाज़ चल रहे हैं, आपने वो चीज़ करनी है जो आपके लिए बेस्ट है, जिसमें आपको सक्सेसफुल हो रहे हैं। तो शायद आप में से कुछ लोग इंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, आप अपना का अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, या आप अपने फादर के साथ, पेरेंट्स के साथ काम करना चाह रहे हैं, it's a best thing, आपको डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। या आप लेट से कॉर्पोरेट के तौर पे काम कर रहे हैं जिसमें आपके बेबी स्टेप है, आप अभी बच्चे हैं, लेट से आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक सीख रहे हैं, तो आपको एक ऐसा इंसान चाहिए जिससे आप सीखेंगे ये सब कुछ, राइट? उसके बाद ही आप एम्परर बनेंगे ना, आप बिल्कुल नाइट से जाके एम्परर नहीं बन सकते। तो ये चीज़ होगी। और ये भी नज़र आ रहा है अगर आप किसी का वेट कर रहे हैं और तो इस इंसान को टाइम लगेगा, लेकिन the question is, आपके लिए जवाब ये है, क्या आप इस इंसान का वेट करते रहेंगे? कब तक वेट करेंगे? यहाँ पे कोई टाइम की गारंटी नहीं है कि कब होगा। होगा ज़रूर, मिलेगा, बट कीप मूविंग, वेट मत करें किसी के लिए। ये भी हो सकता है कि आप किसी ऐसे इंसान के साथ डील कर रहे हैं जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में है, ठीक है। अगर आप किसी ऑलरेडी किसी ऐसे इंसान के साथ डील कर रहे हैं जिसमें जो रिलेशनशिप में है और वो इंसान आपको बोल रहा है मैं टाइम ठीक हो जाएगा और सारी चीज़ें टाइम के साथ ठीक होंगी, कब टाइम आएगा? You need to think about it. लेकिन अगर आपको कोई मसला नहीं है, आपको लगता है कि आप वेट कर सकते हैं, येस कीप वेटिंग। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये आ रहा है और आपकी रीडिंग में जो मुझे यहाँ पे एज अ रीडर यहाँ पे चीज़ नज़र आ रही है, जो मेरे लिए गाइडेंस, जो मैं आपको गाइडेंस दूंगी, आप जितना किसी के लिए वेट करेंगे, यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है कि आपके लिए वो वेट आपको फल देगा या नहीं देगा। Yes it's depend on the time. ये जो चीज़ भी आपको चाहिए वो डिवाइन टाइमिंग है उसमें। और अगर किसी के साथ आपका कोई रिलेशनशिप वर्क नहीं किया और अब अब वो इंसान वापस आना चाहता है तो उस वक्त भी कोई रीज़न थी, हो सकता है उस वक्त कोई रीज़न थी। तो किसी के बारे में आपको सच रिवील होगा कि उस वक्त ये इंसान रेडी नहीं था, अब रेडी है, क्यों, क्या वजह है। उस वक्त ये इंसान अपने बारे में सोच रहा था, अब ये इंसान भी अपने बारे में सोच रहा है। What about you? Hmm. So think about it. या यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स है और एम्प्रेस, यस ये शादी की बात हो रही है, आप शादी की शायद बात करना चाह रहे हैं तो yes you will get married, शायद 2024 के एंड पे होगी। और कुछ लोगों के लिए आपकी शादी next I don't know next maybe ten months के अंदर शादी हो सकती है, सेवन टू टेन मंथ्स के अंदर ये रिश्ता या प्रपोजल आपका आ सकता है। कुछ लोगों के लिए 2027 में भी आपकी शादी होगी या नेक्स्ट फोर ईयर्स के अंदर, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि स्लो है, इट्स अ बेबी स्टेप, बहुत टाइम लगेगा, अभी बहुत टाइम है शादी में आपकी। या इस इंसान के साथ अगर ये आपको लगता है आपका ट्विन फ्लेम है, आपका सोलमेट है, आपको लगता है अगर कि कोई डिवाइन कनेक्शन है आप दोनों के दरमियान में, तो हो सकता है आ, इसके लिए, इस इंसान के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। या जैसे मैंने कहा, अगर ये इंसान ऑलरेडी मैरिड है, रिलेशनशिप में है, इस इंसान के बच्चे हैं, कोई और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, कैरियर पे फोकस्ड है, तो आप किसी के लिए वेट नहीं कर सकते। अपना टाइम वेस्ट मत करें, keep your mind open, options open. तो हो सकता है maybe you will meet somebody else, कोई आपके लेवल का आपको मिल सकता है जो आपके साथ रेडी हो। चीज़ें चेंज हो सकती हैं, आपका माइंड चेंज हो सकता है, ठीक है, और किसी भी वक्त चीज़ें चेंज हो सकती हैं। अपने माइंड को ओपन रखें डिवाइन इंटरवेंशन के लिए। मतलब हो सकता है आप किसी के लिए वेट कर रहे हैं, किसी और का माइंड आपके दिमाग में है या कोई आपके दिमाग में एक आइडियल टाइप है, ये चीज़ मुझे मिलनी चाहिए, लेकिन आपके लिए बेस्ट कुछ और है। जो यूनिवर्स का प्लान है जिसके लिए आपको ओपन होना है वो तो कुछ और है। तो आप तो फिर डिस्टर्ब हो जाएंगे जब गॉड का या यूनिवर्स का प्लान ही कुछ और है। सो अपने माइंड को ओपन रखें, please keep your mind open. Relationship wise अपने माइंड को ओपन रखें। बहुत सारी चीज़ें अभी आपको नहीं पता, आपसे छुपी हुई हैं, इट्स इट्स अ आई, तो इसका मतलब आहिस्ता आहिस्ता आपको आपके रास्ते पे चीज़ें जो हैं वो नज़र आती जाएंगी। चीज़ें क्लियर भी हो गई हैं, शायद आप में से कुछ लोगों को ऑलरेडी पता चल चुका है, तो लेकिन ये इंसान अब आ सकता है वापस दोबारा। तो डिपेंड करता है कि आप रेडी हैं कि नहीं, क्योंकि ऐसा लगता है हो सकता है आपका माइंड चेंज हो गया, हो सकता है आप अब कुछ और सोचते हैं, हो सकता है अब आप कुछ शायद in the future next seven to ten days के अंदर, वीक्स के अंदर, हम इंसान हैं, हम मूडी हैं, हमारा ये डिपेंड करता है टाइम पे, हमारी एनर्जी पे डिपेंड करता है। हो सकता है आज आप किसी एनर्जी में हैं, ठीक है, आज आप नहीं हैं, आज आप इस चैनल पे हैं, कल आप इस चैनल पे नहीं हैं। It is it is possible, right? कुछ भी पॉसिबल है। आज आप मुझे देख रहे हैं, कल आप मुझे नहीं देखेंगे, ठीक है। हो सकता है आप कल किसी और चैनल पे होंगे, आप आप शायद देखें या ना देखें, you know, depend कर रहा है। तो डिपेंड करता है। इसी तरह से हमारी एनर्जी, हमारी फेट भी उसी चीज़ पे डिपेंड करती है जब वहाँ जिसमें हम अपनी एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, जो चीज़ हमें चाहिए होती है, जो चीज़ हम विश कर रहे हैं, प्रे कर रहे हैं, और सम टाइम हम जो सोच रहे होते हैं वो तो कुछ और ही होता है, लेकिन डेस्टिनी में कुछ और ही प्लान होता है, ठीक है। एक और चीज़ मुझे यहाँ पे नजर आ रही है, जो लोग मैरिड कपल हैं वो शायद, अ, बच्चों के लिए, बेबी के लिए देख रहे हैं। Yes, you will get good news, आपको बेबी की न्यूज़ मिलेगी, लेकिन इट्स अ स्लो टाइमिंग। विश करते रहें, प्रे करते रहें, दुआ मांगते रहें, डेफिनेटली आपको नेक्स्ट फोर टू टेन या सेवन वीक्स के अंदर, मंथ्स के अंदर आपको ये गुड न्यूज़ मिल सकती है। कुछ लोगों के लिए नेक्स्ट फोर ईयर्स के अंदर, विद इन फोर ईयर्स, अ, तक या टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन तक you will be having, having a baby, right. तो आपको प्रोग्रेस मिलेगी। जो लोग अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत बेस्ट है। आ, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ भी हो सकती है, अपने माइंड को ओपन रखें, शादी के लिए अपने माइंड को ओपन रखें, क्योंकि जो चीज़, आ, आपकी डेस्टिनी में, किस्मत में लिखी है वो होके रहेगी, उस, उसको आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और जितना आप उस चीज़ के अगेंस्ट जाएंगे, चीज़ों के अगेंस्ट जाएंगे, चीज़ों को समझ नहीं पाएंगे, डाउट करेंगे और क्लैरिटी आपको नहीं मिलेगी, उतना वो चीज़ आपके लिए डिले होती जाएंगी, प्रोसेस पेंडिंग होता जाएगा, ठीक है। और सक्सेस भी यहाँ पे मुझे कुछ लोग जो स्टूडेंट हैं, हो सकता है आप अपने, अपने पेरेंट्स पे रिलायबल हैं, कब तक आप करेंगे, you will definitely, अगर आप सोच रहे हैं कि आप कभी सक्सेसफुल बनेंगे, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनेंगे, yes you will, time will change. लेकिन अपने आप को भी चेंज करें, एक डिटर्मिनेशन, एक will power होनी चाहिए कि मैं ये चीज़ करके रहूँगी या करके रहूँगा, वो चीज़ आपको मिलेगी। यहाँ पे किसी और इंसान का भी आपको माइंड चेंज होता हुआ नजर आएगा। हो सकता है कि जिस इंसान के बारे में आप सोच रहे हैं वो आपको बिल्कुल टोटली पलट के ही एक और ही आपको दुनिया दिखा दे, उसके बारे में कुछ और ही आपको रिवील हो जाए। हो सकता है पहले वो इंसान रेडी नहीं था, बिल्कुल रेडी हो जाए और आप सरप्राइज हो जाएं, ये क्या हो गया इस इंसान को। तो हो सकता है you know कुछ भी यहाँ पे किसी भी वक्त कोई चीज़ आपकी पल-, पलट सकती है, ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है इस पाइल में, कुछ भी हो सकता है। तो अपने माइंड को ओपन में रखें कि डिवाइन पे, यूनिवर्स पे ट्रस्ट करें, जो चीज़ आपके लिए आ रही है, जो चीज़ आपके लिए न्यू बिगनिंग स्टार्ट होगी वो आपके लिए बेस्ट होगी। और अपने माइंड को ओपन रखते जाएँ और अपने आइडियाज़ को, जो आपकी क्रिएटिविटी है उसको पुट करते जाएँ। तो आंसर इज़ येस, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके लिए नहीं है, तो वो नहीं है उसके पीछे रीज़न है, और उसका रीज़न आपको टाइम के साथ समझ आएगा, वक्त के साथ, कि वो चीज़ आपके लिए क्यों ठीक नहीं थी, वो चीज़ आपको क्यों नहीं मिली, कोई चीज़ आपके लिए क्यों नहीं हो रही। देयर इज़ अ रीज़न, आपका कुछ और ही पर्पज़ है, आपके लिए कुछ और ही लिखा है। Time will tell, only time will tell, ठीक है, ये आपका मैसेज है। लेकिन अब क्वेश्चन सोच लेते हैं, सोचें हुए क्वेश्चन, और मैं आपको यहाँ पे से, यहाँ से आंसर देखते हैं आपके लिए। One two three, you don't really care. Oh my god, okay okay. तो पास्ट वाली कोई चीज़ हो सकती है जो वापस आए, जिसके लिए अब आपको केयर नहीं है, आपको परवाह नहीं है, या इन द फ्यूचर आप इस चीज़ के बारे में, जो जिस, जिस चीज़ को लेकर आप इतना परेशान हैं, टेंशन में हो रहे हैं, वो चीज़ आपके दिमाग से निकल जाएगी, उस चीज़ के लिए आप परवाह ही नहीं करेंगे। हम्म, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें हो सकता है लोगों की परवाह हो, लोगों की एक्सपेक्टेशंस हो, या कोई चीज़ें हैं उसमें आपको नहीं करना चाहिए। You you should not really care. ये चीज़ें आपके, आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या करते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा, ये आप पे है, आपकी will power पे, आपकी स्ट्रेंथ पे है, आपके एक्शन पे है, आप डिसाइड करेंगे। That's your reading. मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में।
Hello pile number 3, जिन्होंने ग्रीन एवेंचुरिन चूज़ किया है और आपकी जो birth month, birth date of birth है वो ये है। वेलकम ऑन योर रीडिंग। तो आप लोगों के लिए देख लेते हैं आपके लिए माइंड में जो भी आपका क्वेश्चन है उसका आंसर क्या है आपके लिए और क्या चीज़ आपके लिए, आपकी विश पूरी होगी नहीं होगी, जो चीज़ आप सोच रहे हैं वो आपके लिए ठीक है नहीं है। लेट्स सी, जो भी आप सोच रहे हैं माइंड में, थिंक अबाउट दैट क्वेश्चन। अगर आपने पहले नहीं सोचा था आप सोच लें, वीडियो को पास करके स्टॉप करके। मैं, मैं, मैं देखती हूँ आपका क्वेश्चन ओवरऑल यहाँ पे है no. Hidden dangers in stillness, proceed with caution. Okay, तो आंसर इज़ नो। अभी जो चीज़ आपको चाहिए वो आपके लिए ठीक नहीं है, वो प्रिपेयर, वो एक प्रोसेस में है। डेंजरस भी हो सकती है ये चीज़ जिसके लिए आप रिस्क लेना चाह रहे हैं या कुछ करना चाह रहे हैं, वो चीज़ आपके लिए डेंजरस हो सकती है। तो सोच समझ के डिसीजन लेना है उसमें, ठीक है। आ, हो सकता है कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें आपको नुकसान हो सकता है, आपके लिए लॉस्ट हो सकता है, डेंजरस हो सकती हैं चीज़ें आपके लिए। मतलब हो सकता है आप कहीं इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसमें लॉस्ट हो सकता है, आ, कुछ कोई चीज़ छोड़ना चाह रहे हैं उसके बाद आप कुछ और ट्राई करना चाह रहे हैं। तो एक चीज़ जो आपकी लाइफ में पहले स्टेबल है, पहले उसको तो आप सही उसको फिट हो जाए ना। Let's see, yes, golden opportunity, clouds lifting, clear skies. Yes, आपको डेफिनेटली यहाँ पे कोई गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलेगी या आपके सामने वो चीज़ सामने क्लैरिटी आएगी, वो अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वो चीज़ मिलेगी, तभी आपको पता चल जाएगा automatically that this is this is for you. तब आपके सारे आंसर सही हो जाएंगे। You, your eyes are fully open, seeing what's possible. Yes, मुझे लगता है कि चीज़ें आपके ये जो क्लाउड है ना, जो इस वक्त एक, एक छटे हुए बादल हैं, चीज़ें हैं, कन्फ्यूजन है, वो क्लियर हो जाएगा। आपको एग्जैक्टली पता होगा कि आपने कहाँ जाना है, क्या करना है, किस तरह करना है। सारे प्लान्स आपके जो हैं वो आपके मुताबिक चलेंगे, बट उसके लिए आपको कॉशन यूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। मतलब डेंजरस चीज़ नहीं होनी चाहिए आपके लिए, लॉस नहीं होना चाहिए, उसमें प्रॉफिट और बेनिफिट होना चाहिए आपके लिए। मतलब ये उन लोगों के लिए नो है जिनको अभी क्लैरिटी नहीं है, तो उनके लिए नो है क्योंकि आपको कुछ पता ही नहीं है कि चीज़ क्या होने वाली है या आपके लिए वो चीज़ ठीक है या नहीं है। तो ऐसा लग रहा है कि आप एक अननोन चीज़ में जा रहे हैं, ऐसी चीज़ में जिसमें आपको क्लैरिटी है ही नहीं, पता ही नहीं है। तो तब तक वेट करें जब तक आपकी आंखें नहीं खुल जाती, जब तक चीज़ें आपको क्लैरिटी क्लैरिटी मिल नहीं जाती, नज़र आ नहीं जाती, या आप खुद डिसीजन ले नहीं पाते कि आपके लिए बेस्ट क्या है, बेस्ट ऑप्शन क्या है कैरियर के लिए, जॉब के लिए, वर्क के लिए। नाइन ऑफ कप्स। यस, मुझे लगता है कि आपको कोई खुशी मिलेगी, गुड न्यूज़ मिलेगी आपकी कैरियर वाइज। आप कोई अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, यस, परमानेंट कोई जॉब लग सकती है आपकी गवर्नमेंट की, या वैसे ही जो आप काम कर रहे हैं वो वो चीज़ परमानेंट हो सकती है। पोजीशन के लिए आप देख रहे हैं कि आपको आपकी इंप्रूवमेंट होगी मनी में, आपको सक्सेस मिलेगी नहीं मिलेगी। कोई कॉन्ट्रैक्ट या बिजनेस पार्टनरशिप हो सकती है। लीगल मैटर्स आप अगर सोच रहे हैं विन करेंगे, yes you will win it.
आपकी विश लिब्रा सीजन में भी पूरी हो सकती है जो अब आ रहा है लिब्रा सीजन अक्टूबर में, जब डिपेंड करता है, yes within one week और मंथ आपकी ये विश पूरी हो सकती है। अच्छा, ये कुछ लोगों के लिए कोई, जैसे अगर आप सोच रहे थे कोई एग्जाम है, टेस्ट है, आपकी कोई इंटरव्यू है, पास होगा या नहीं, उन लोगों के लिए इट्स गुड, यस ये पास होगा, क्लियर होगा। और अगर कोई आप साइन, ये कॉशन यहाँ पे आपको मैंने पहले बोला था कोई चीज़ डेंजरस हो सकती है, कोई चीज़ आप साइन कर रहे हैं, परचेज कर रहे हैं, ख़रीद रहे हैं, जिसमें कोई लीगल चीज़ें इन्वॉल्व हैं, वो सोच समझ के आपने खुद रीड करके उसमें आपने घुसना है और चीज़ को परचेज़ करना है, ठीक है, और इन्वेस्ट करना है। और यहाँ पे आप में से कुछ लोग लॉयर हो सकते हैं या लॉ लॉ में जाना चाह रहे हैं, उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। Professional degree, educational degree, job के लिहाज से अच्छा है, वीज़े के लिए अच्छा है, जो लोग वीज़े के लिए अप्लाई करेंगे उन लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम है। You will be successful. आपको क्लैरिटी मिलेगी, जैसे मैंने कहा जो कन्फ्यूजन है आपको क्लैरिटी मिलेगी, कुछ चीज़ें आपके सामने खुल के आ जाएंगी, आपकी आंखें सामने खुल हो जाएंगी, बिल्कुल क्लैरिटी आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, या एट ऑफ कप। लेकिन उसके लिए आपको आ, वो सारी चीज़ें पीछे छोड़नी भी पड़ेंगी। या लुक एट दिस, आपको कन्फ्यूजन अभी नहीं पता, आपको अभी बहुत सारी चीज़ें कन्फ्यूज़ हैं। Hangman, nine of pentacles, yes आप में से कुछ लोग शायद न्यू जॉब की तलाश में हैं, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस चाहते हैं, अपने कैरियर में सक्सेस चाहते हैं। Yes it will it will happen, लेकिन टाइम के साथ होगा। डिले है, जो चीज़ आपको चाहिए उसमें डिले है। जो सिंगल है, रिलेशनशिप के लिए देखना चाह रहे हैं, उन लोगों के लिए भी थोड़ा सा शादी में डिले है, बट इट विल हैपन, शादी होगी, यू विल मीट समबडी। लेकिन जैसे मैंने कहा बहुत सारी चीज़ें कंफ्यूज हैं, आपको नहीं पता कौन है ये इंसान, कब है, और अगर किसी ऐसे इंसान के ऊपर आपकी नज़र है, आपको आइडिया नहीं है कि ये इंसान वापस आएगा नहीं आएगा, कौन आपके लिए ठीक है, बेस्ट है या नहीं है, तो अभी आपको कुछ पता नहीं है। टाइम, डिवाइन टाइमिंग है, चीज़ें आपको ऑटोमेटिकली क्लियरली आपका रास्ता आपके लिए खुलता जाएगा और आपको मुझे लगता है कि गाइड किया जाएगा कि क्या चीज़ आपके लिए ठीक है, कौन सा पार्टनर आपके लिए ठीक है और कैसे चीज़ों को हैंडल करना है। क्योंकि इस वक्त बहुत स्टक और सैबोटाज एनर्जी हो सकती है आपकी या किसी और इंसान की, जिसके लिए आप वेट करें। अगर आप किसी एक्स का वेट कर रहे हैं, येस वो आपसे अपोलोजाइज़ करेगा या आपको क्लैरिटी मिलेगी ये इंसान आपको क्यों छोड़ के गया था, अगर कोई छोड़ के गया था, किसी ने आपको धोखा क्यों दिया, चीट क्यों किया, झूठ क्यों बोला, क्यों छोड़ के गया, देयर इज़ अ रीज़न. उस इंसान की वो चीज़ें आपके सामने एक्सपोज होंगी। लेकिन आप कोई ऐसी डेंजरस काम नहीं कर सकते, ऐसी कोई चीज़ नहीं कर सकते जिसमें आपको पता नहीं है कि ये चीज़ आपके लिए ठीक है या नहीं है। ट्रस्ट इशूज़ भी हो सकते हैं आपको या किसी और इंसान को, ठीक है, तो वो चीज़ें आप दोनों के दरमियान में क्लियर होंगी। आप नाइन नाइन और एट एट नंबर बहुत देखेंगे, ठीक है, यस। तो शायद अभी आप कुछ किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, वर्क पे काम कर रहे हैं, बिजनेस पे, आ, और चीज़ें आपके लिए क्लियर होंगी कि आपके लिए बेस्ट क्या है या आपके लिए कौन सी फील्ड ठीक है। या मैंने जैसे कहा, आप अगर सोच रहे हैं कि फाइनेंशियली अगर आप इंडिपेंडेंट होंगे नहीं होंगे, कोई जॉब है, इंटरव्यू, एग्जाम है, वो पास होगा, इट विल पास. आपकी मेहनत का आपको रिजल्ट नज़र आएगा, जो चीज़ आपने की है उसका गुड कर्मा आपको मिलेगा, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और जो आप वेट किया, आपने जितना पेशेंटली वेट किया, उसमें आपको खुशी मिलेगी, गुड न्यूज़ मिलेगी विद नाइन ऑफ कप्स।
अगर आप किसी को लेके कंफ्यूज हैं कि ये इंसान आपको पसंद करता है या नहीं करता, they do, they do like you, तो उस इंसान की तरफ से कन्फेशन भी आएगा। लेकिन आप इस इंसान को आते हुए नहीं देखेंगे या आपको अभी इस इंसान के बारे में क्लैरिटी नहीं है, कुछ पता नहीं है आप दोनों के दरमियान में क्या चल रहा है, कन्फ्यूजन है, या लेट्स से आपको ये आइडिया नहीं है कि वो आएंगे, बात करेंगे, कन्फेस करेगा ये इंसान कभी, या अगर आपको छोड़ के गया था, क्यों छोड़ के गया था, हो सकता है ये इंसान वापस आए, ये दे विल कम बैक, जो भी है ये इंसान दे विल कम बैक। और जब भी ये इंसान वापस आएगा एक ट्रूथ के साथ सामने आएगा आपके, बात करेगा आपसे। और अगर कोई छोड़ के जा रहा है तो उसका रीज़न भी आपको पता चलेगा कि क्यों छोड़ा है उस इंसान ने। या अगर आप किसी को छोड़ रहे हैं, कोई चीज़ आपके लिए डेंजरस है, हो सकता है वो चीज़ आपके लिए डेंजरस हो, वो चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, उसके बारे में भी आपको आइडिया पता चलेगा। इस वक्त आपका फोकस अपने आप पे होना चाहिए, आ, अपने फ्यूचर, अपने कैरियर, और अगर आप शादी के लिए देख रहे हैं, it will happen with the time. चीज़ें अगर कंफ्यूज हैं तो वो भी आपको आंसर उसका मिलेगा, ठीक है। Now let's see, think about the question, और यहाँ पे हम देखेंगे आपके लिए आंसर क्या है। One two three, you will need to take the initiative. Okay, यहाँ पे इनिशिएटिव मतलब आपको खुद इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, खुद बात करनी पड़ेगी, खुद क्लैरिटी देनी पड़ेगी। जो चीज़ आप करेंगे, क्योंकि जस्टिस का मतलब है equal give and take balance, जो चीज़ आप करेंगे उसका रिजल्ट मिलेगा, मेहनत करेंगे उसका फल मिलेगा, वेट करेंगे सब्र का फल मिलेगा, बात करेंगे तो अगले, अगला भी इंसान आपसे बात करेगा। अगर आप कंफ्यूज हैं वो इंसान भी कंफ्यूज हो सकता है, आपको क्लैरिटी नहीं है उस इंसान को भी क्लैरिटी नहीं है। तो ये टाइम के साथ चीज़ें होंगी, आपको इनिशिएटिव इसमें लेना पड़ेगा, आपको खुद इसमें हलचल करनी पड़ेगी, खुद डिसीजन लेना पड़ेगा और आपको रास्ता मिलेगा कैसे करना है। You will see it. Future की प्लानिंग भी आपने करनी है कि कैसे चीज़ों से निकलना है, कैसे चीज़ों को, किन चीज़ों को छोड़ना है, किन चीज़ों की, कौन सी चीज़ें आपके लिए बेस्ट है, वो आपकी अपनी डिसीजन, आपकी अपनी चॉइस होगी। ये आपके लिए, आ, ये है आपका, आपकी रीडिंग। लाइक शेयर सब्सक्राइब। मैं हम लोग नेक्स्ट रीडिंग में।